तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? मेरा नाम है साहिल कपूर और मैं आपका स्वागत करता हूं बैटल फॉरएवर के एक और नए एपिसोड में। तो आज की जो बैटल होने वाली है ये होने वाली है काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार, क्योंकि ये बैटल है इंडिया के फर्स्ट और मोस्ट पावरफुल और मोस्ट पॉपुलर सुपर हीरो शक्तिमान और एमसीयू के one of the most powerful and most popular super hero Thor के बीच। तो दोस्तों, दिल थाम के बैठिए और मज़ा लीजिए इस वीडियो का। तो बिना किसी देरी के let's begin.
Can I be your superhero? Superhero.
तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, ये बैटल होगी 3 राउंड में। पहले राउंड में हम देखेंगे थॉर की पावर्स एंड वीकनेसेस, और दूसरे राउंड में हम देखेंगे शक्तिमान की पावर्स एंड वीकनेसेस, और तीसरे जो कि हमारा फाइनल राउंड होगा उसमें हम देखेंगे कि इन दोनों मोस्ट पॉपुलर और पावरफुल कैरेक्टर्स में से कौन जीतेगा। थॉर जो कि है गॉड ऑफ थंडर, यानी कि थॉर एक गॉड है और एक गॉड होने के नाते हम ये मान सकते हैं कि थॉर इमॉर्टल है। और थॉर के पास है कई सारी पावर्स है, जैसे कि ये super human speed, super human strength, fast regenerating, healing factor, super durability. Thor एक जगह से दूसरी जगह बहुत ही आसानी से पलक झपकते ही पहुंच सकता है, या यूं कहे थॉर एक प्लेनेट से दूसरे प्लेनेट तक बहुत जल्दी पहुंच सकता है, क्योंकि उसके पास है टेलीपोर्ट होने की पावर और वो अपने वेपन स्टोन ब्रेकर की मदद से आसानी से टेलीपोर्ट हो सकता है। थॉर इम्यून है किसी भी तरह की डिजीज से, यानी कि थॉर को वायरस या बीमारी छू भी नहीं सकते। प्लस उसका हीलिंग इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है कि वो काफ़ी जल्दी बड़े से बड़े घाव को भी आसानी से हील कर जाएगा। और अगर थॉर के पास उसका वेपन यानी कि म्योनिर आ जाए तो उसकी पावर और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। साथ ही थॉर इतना ज़्यादा पावरफुल है कि उसने एमसीयू के one of the most powerful यानी कि very very powerful being Galactus को भी हराया है, जो कि पृथ्वी को खाना चाहता था। और अगर ऐसा होता है कि थॉर के पास उसके दोनों वेपन यानी कि स्टोन ब्रेकर और म्योलनिर आ जाए तो थॉर की पावर एक नेक्स्ट लेवल तक पहुंच जाएगी, जो कि हमने Avengers एंड गेम में देखा है। प्लस थॉर काफ़ी ज़्यादा मार झेल सकता है और इससे हमें उसके कितने ज़्यादा ड्यूरेबल होने का पता भी चलता है। और थॉर के बारे में एक मज़ेदार और ख़तरनाक बात यह भी है कि जैसे जैसे थॉर की उम्र बढ़ती जाती है, यानी कि वो जितना बूढ़ा होता जाता है, उसकी पावर्स उतनी ज़्यादा बढ़ने लगती है। मतलब उसकी उम्र के साथ उसकी पावर्स भी बढ़ती है। ये बहुत ही खतरनाक बात है उसके दुश्मनों के लिए। अब हम बढ़ते हैं हमारे दूसरे राउंड की ओर, जिसमें हम देखेंगे शक्तिमान की पावर्स एंड वीकनेसेस।
सो फ्रेंड्स, शक्तिमान ने अपने पांचों एलिमेंट्स को पूरी तरह से काबू में कर लिया है और इसी वजह से शक्तिमान एक सेल्फ मेड सुपर हीरो बन चुका है। और शक्तिमान के अपने पांचों एलिमेंट्स यानी कि चक्रास को काबू में कर लेने के कारण शक्तिमान एक इन्फिनिटी स्टोन के जितना पावरफुल बन गया है, क्योंकि शक्तिमान के पास है एनर्जी चक्रा और इसके चलते शक्तिमान को मिलती है कई सारी पावर्स जैसे कि super speed, fast regeneration, healing factor, force field और फ्लाइंग पावर। शक्तिमान लाइट की स्पीड आसानी से पकड़ सकता है। शक्तिमान अपने दुश्मनों से बचने के लिए अपने आसपास एक बहुत ही मजबूत फोर्स फील्ड को क्रिएट कर सकता है जो कि काफ़ी मजबूत हो, और उसकी हीलिंग भी इतनी ज़्यादा फास्ट है कि वो बड़े से बड़े घाव को कुछ ही क्षणों में, कुछ ही सेकंड में हील कर सकता है। वो अपने आप को कुछ ही सेकंड में आसानी से हील कर लेगा। शक्तिमान के पास है क्रिएटिव चक्रा, जिसके चलते शक्तिमान के पास आ जाती है टेलीपैथी की पावर और साथ ही में शक्तिमान इसकी वजह से अपने शरीर को काफ़ी बड़ा कर सकता है और काफ़ी छोटा भी कर सकता है, लाइक एडवन के जैसे, पर उससे कई गुना ज़्यादा बेहतर। और यहाँ मैं आपको एक बात बता दूं कि शक्तिमान 5 एलिमेंट्स जैसे कि पानी, आग, बिजली एक्सेट्रा से हार्म बिल्कुल नहीं हो सकता, क्योंकि शक्तिमान को पावर तो उन्हीं एलिमेंट्स से मिलती है। सो शक्तिमान इन पांचों एलिमेंट्स से कभी हार्म नहीं हो सकता। शक्तिमान के पास है साइकिक चक्रा, जो शक्तिमान को देता है कई सारी पावर, जैसे कि शक्तिमान किसी का भी माइंड रीड कर सकता है, किसी को भी आसानी से सम्मोहित कर यानी कि हिप्नोटाइज कर सकता है। उसके सामने वाला चाहे कितना भी ज़्यादा शक्तिशाली हो, पर वो उसके माइंड को भी आसानी से कंट्रोल कर सकता है और सिर्फ एक ही जगह रहकर बिना हिले डुले सिर्फ सोच कर ही किसी को भी खाक बनाने का दम रखता है शक्तिमान। शक्तिमान के पास है अंतहीन यानी कि लिमिटलेस पावर। शक्तिमान के पास है सुपरमैन के जैसे पावर, लेजर बीम, और इतना ही नहीं शक्तिमान टाइम ट्रेवल यानी कि टाइम डकैती भी कर सकता है और अगर वो हार भी जाए तो टाइम ट्रेवल करके फिर से जीत सकता है। पर यहाँ मैं आपको एक शक्तिमान की एक कमज़ोरी के बारे में बता दूं कि शक्तिमान कभी भी प्रकृति के नियमों को नहीं तोड़ सकता, यानी कि शक्तिमान के पास टाइम ट्रेवल की पावर तो है पर वो प्रकृति के नियमों के विरुद्ध जाकर टाइम ट्रेवल नहीं करेगा। और साथ ही मैं एनर्जी चक्रा के कारण शक्तिमान के पास आती है सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ। यहाँ मैं कहूँगा सुपर ह्यूमन नहीं, पीक ह्यूमन स्ट्रेंथ, क्योंकि ऐसी वैसी स्ट्रेंथ नहीं बल्कि हद से ज़्यादा स्ट्रेंथ, यानी कि इतनी कि शक्तिमान किसी बड़े ग्रह को भी आसानी से बीच से फाड़ने का दम रखता है। और अपनी लाइट स्पीड के चलते शक्तिमान मल्टीवर्स में भी ट्रैवल कर सकता है, वो भी बड़ी आसानी से। ये तो थी शक्तिमान की कुछ नाम मात्र की पावर, क्योंकि शक्तिमान के पास है अंतहीन पावर। शक्तिमान के पास है कई सारी पावर्स का भंडार, उसके पास इतनी सी शक्तिमान खुद भी उनके बारे में नहीं जानता। और शक्तिमान की गिनी चुनी वीकनेसेस है, जैसे एक मैंने आपको बता दी कि वो प्रकृति के नियमों के विरुद्ध कभी नहीं जाएगा, और दूसरी जो उसकी सबसे बड़ी वीकनेस है वो है पापमणि। पापमणि शक्तिमान के लिए उतनी ही ज़्यादा घातक है जितनी कि सुपरमैन के लिए क्रिप्टोनाइट। सो आप अब समझ सकते हैं कि सुपरमैन के लिए क्रिप्टोनाइट कितना ज़्यादा खतरनाक है, उसी तरह से शक्तिमान के लिए भी पापमणि उतनी ही ज़्यादा खतरनाक है। ये शक्तिमान की सारी शक्तियों को चूस लेती है। सो फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं हम हमारे तीसरे यानी कि फाइनल राउंड की ओर, जिसमें हम देखेंगे कि इन दोनों मोस्ट पावरफुल और मोस्ट पॉपुलर कैरेक्टर में से कौन जीतता है अगर ये दोनों एक दूसरे के सामने आते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर कभी थॉर और शक्तिमान के बीच फाइट होती है और वो दोनों एक दूसरे के खून के प्यासे हो जाते हैं और किसी भी हालात में एक दूसरे को सिर्फ हराना चाहते हैं, तो ऐसे में ज़्यादातर चांसेस मुझे लगते हैं कि शक्तिमान ही जीतेगा, क्योंकि थॉर है अपना भाई गॉड ऑफ थंडर और थॉर की सबसे बड़ी पावर है थंडर यानी कि बिजली। पर शक्तिमान को उससे कुछ फर्क भी नहीं होगा, क्योंकि शक्तिमान को पावर तो इन्हीं सभी एलिमेंट्स से मिलती है। पर अगर थॉर अपने दोनों वेपन यानी कि स्टोन ब्रेकर और म्योनिर के साथ हो तो उसकी पावर का लेवल थोड़ा ज़्यादा बढ़ जाएगा। पर यहाँ पर शक्तिमान थॉर का म्योनिर यानी कि थॉर के हैमर को भी आसानी से उठा सकता है। और क्यों ऐसा क्यों है कि शक्तिमान थॉर का म्योनिर उठा सकता है, इस बात पर मैंने एक पूरी वीडियो बनाई है, आप चाहे तो मेरे चैनल पे चेकआउट कर सकते हैं। सो अगर थॉर के पास कहीं से भी पाप मणि आ जाता है तो थॉर ऑब्वियसली इस बैटल का विजेता बन जाएगा, क्योंकि पाप मणि शक्तिमान की सारी शक्तियों को सोख लेता है और जिस वजह से शक्तिमान पूरी तरह से कमज़ोर पड़ जाएगा और थॉर उसे आसानी से हरा लेगा। पर थॉर के पास पाप मणि आने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि ये सिर्फ अंधकार या फिर शैतानों के पास ही होता है। थॉर तो अपना भाई गॉड ऑफ थंडर है, वो शैतान वैतान नहीं है। इसलिए मुझे लगता है कि किसी भी हालत में थॉर के जीतने के चांसेस बहुत कम है। मैं यहाँ ये नहीं कह रहा कि शक्तिमान थॉर को बड़ी ही आसानी से हरा देगा, पर ऐसा भी नहीं है कि थॉर शक्तिमान को हरा दे। उनके बीच फाइट अगर होती है तो ये फाइट बहुत ही लंबी और घमासान होगी, पर आखिर में आते आते शक्तिमान ही जीतेगा। क्यों, ये मैंने आपको पूरा कारण बता दिया। तो फ्रेंड्स, मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब प्लीज़ यार कर दो। ये वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर तो ज़रूर करना यार, शेयर तुम करना ही, और कमेंट में मुझे अपनी राय बताना कि तुम्हें क्या लगता है अगर इन दोनों की बैटल होगी तो कौन जीतेगा। मैं तुमसे मिलूंगा नई वीडियो में, तब तक के लिए stay home, be safe, take care.